नमस्कार दोस्तों, आज हम पुनः इस नई वीडियो में एक बार फिर से आपसे मुखातिब हो रहे हैं और आज का जो हमारा विषय है वह है Fundamental Rights, यानी कि मूल अधिकार, या जिसे हम लोग कभी-कभार मौलिक अधिकार भी कहते हैं। तो हम बात कर रहे हैं Fundamental Rights के बारे में और हम लोग जानते हैं हमारे संविधान के अंदर जो हमारे नागरिक हैं हमारे देश के, उन्हें कुछ Fundamental Rights दिए गए हैं। तो ये Fundamental Rights क्या हैं और क्या-क्या चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं, ये इसके बारे में एक इंट्रोडक्टरी सेशन जो है ये रहेगा और इसके अगले वीडियो में इसको पूरा डिस्क्रिप्शन में हम लोग इसे पढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। आ, सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगा आपसे जो Fundamental Rights हैं, कुल छः फंडामेंटल राइट हमें दिए गए हैं हमारे संविधान के भीतर और ये हमारे संविधान के पार्ट थ्री में है, भाग तीन में है। इसके अलावा ये आर्टिकल 12 से लेकर के आर्टिकल 35, 35 तक ही आते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें सोर्सेज की, स्रोतों की, तो आर्टिकल्स जो हमारे यहाँ पे जोड़े गए हैं, अगर हम स्रोतों की बात करें, सोर्सेज की बात करें, तो Fundamental Rights जो हैं उनके जो हमारे सोर्सेज हैं वो हैं यूएसए, यानी अमेरिका से हमने Fundamental Rights को लिया हुआ है और ये जस्टिसिएबल है एंड बाउंडेड है, यानी कि वाद्य योग्य एवं बाध्यकारी है, यानी कि अगर इनका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है तो एक नागरिक न्यायालय जा करके अपने अधिकारों की मांग कर सकता है और उनका संरक्षण सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया जाता है। अब राइट टू इक्वलिटी की हम यहाँ पे बात करते हैं। पहला जो अधिकार हमें मिला हुआ है ये हमारे संविधान में आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 18 तक में मौजूद है। राइट टू इक्वलिटी यानी कि समानता का अधिकार। दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार यानी कि राइट टू फ्रीडम, आर्टिकल 19 से लेकर के आर्टिकल 22 तक। इसके बाद आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार, आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 इसके अंतर्गत आते हैं। इसके बाद आता है आपका right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता जिसे हम कहते हैं, और ये आपकी आती है आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 के बीच। इसके बाद आता है आपका एजुकेशनल एंड कल्चरल राइट्स, हमारे शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार, तो ये आपके आर्टिकल 29 और 30 में आते हैं। और इसके बाद आता है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसे कहते हैं, और ये आता है आर्टिकल 32 के अंतर्गत। तो ये हमारे मुख्य छह अधिकार हैं जो हमारे संविधान के अंतर्गत हमें दिए गए हैं और इनके आर्टिकल्स भी मैंने आपको बताए। अब हम बात करते हैं इसमें क्या-क्या बदलाव हुआ है अब तक। तो इससे पहले एक और अधिकार इसके साथ में हुआ करता था जिसे हम सातवां अधिकार कहते हैं, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। ये हमारा पहले मौलिक अधिकार हुआ करता था और ये आर्टिकल 31 के अंतर्गत आता था। लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ 1978 में 1978 में, जहाँ उसे मौलिक अधिकार से हटा करके एक आ, कानूनी अधिकार बना दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया और इसे डाल दिया गया आर्टिकल 300 ए में। पहले आर्टिकल 31 में था और अब ये चला गया है आर्टिकल 300 ए, 300 ए में। तो कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो इसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो संपत्ति का अधिकार था वो पहले आर्टिकल 31 के अंतर्गत था, जिसे बाद में एक कानूनी अधिकार बना करके आर्टिकल 300 ए में डाल दिया गया 1978 में 44वें संविधान संशोधन के द्वारा। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 21 ए की। तो आर्टिकल 21 ए जो हमारा है आ, उसे जोड़ा गया है राइट टू एजुकेशन के रूप में, शिक्षा के अधिकार के रूप में। छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा सन 2002 में इसे जोड़ा गया था आर्टिकल 21 ए, जिसे हम कहते हैं राइट टू एजुकेशन यानी शिक्षा का अधिकार। और इसके अंतर्गत क्या रखा गया था कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे होंगे उन सभी को free and compulsory education in government schools, यानी सरकारी विद्यालयों में 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा जो है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान यहाँ पे किया गया। तो <clears throat> इसे भी जोड़ा गया। इसके अलावा जो Fundamental Rights हैं, क्या हर व्यक्ति को फंडामेंटल राइट मिलेंगे? यानी भारत के अंदर हर व्यक्ति है, क्या उसको फंडामेंटल राइट मौजूद हासिल हैं? तो अगर हम इस विषय के बारे में सोचें तो हम जानते हैं कि भारत के अंदर हर व्यक्ति को जो भारतीय है, जो भारत का नागरिक है, उसे तो सभी फंडामेंटल राइट मिलेंगे, लेकिन क्या जो विदेशी व्यक्ति है क्या उसे भी सारे फंडामेंटल राइट मिलेंगे? तो हम लोग जानते हैं कि जब कोई दूसरे देश का व्यक्ति भारत में रहने के लिए आता है तो उसको भी कुछ फंडामेंटल राइट मिलते हैं जो महत्वपूर्ण होते हैं, वो अधिकार उसको प्राप्त होते हैं, लेकिन सारे फंडामेंटल राइट उसे प्राप्त नहीं होते हैं, क्योंकि कुछ फंडामेंटल राइट केवल सिटीजन्स के लिए होते हैं, केवल नागरिकों के लिए होते हैं। तो वो कौन कौन से आर्टिकल्स हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा, कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो आप जान सकते हैं जो भारतीयों के लिए, केवल भारतीयों के लिए जो है, जैसे आर्टिकल 15, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 19, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30, ये पांच जो आर्टिकल हैं ये केवल भारतीयों के लिए। और जो भारतीय और नॉन भारतीय, गैर भारतीय जो हैं, यानी कि जो एनआरआईज हैं, दूसरे देश के जो प्रवासी जो भारत में रहते हैं, तो उन लोगों के लिए और भारतीयों दोनों के लिए कौन कौन से आर्टिकल हैं? आर्टिकल 14, आर्टिकल 20, 21, 21 ए, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ये अधिकार क्या है, सबके लिए हैं। लेकिन आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30 के अंतर्गत जो है वो दूसरे देश के नागरिकों को नहीं मिलेंगे, वो अधिकार केवल भारतीयों के लिए ही आरक्षित है। अब जो फंडामेंटल राइट की हम बात करते हैं, यूएसए से हमने इसको लिया हुआ है और वहाँ पर फंडामेंटल राइट्स जो हैं अराजकता को दूर करने के लिए और ये उसके ऊपर सीमा रहती है कि अगर अराजकता हो जाती है तो उस स्थिति में Fundamental Rights को ले लिया जाता है जनता से। इसके अलावा ब्रिटेन के अंदर Fundamental Rights को डिग्निटी से जोड़ा जाता है। हर व्यक्ति को डिग्निटी यानी कि एक गर्व से रहने का एक अधिकार दिया गया है, अपनी पूरे सम्मान के साथ रहने का अधिकार दिया गया है, इसके लिए उसे फंडामेंटल राइट दिए गए। इनके ऊपर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ युक्त युक्त निर्बंधन जिसे हम कहते हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए, एकदम अधिकार एकदम फ्रीली नहीं दिए जाते हैं, कुछ ना कुछ उसके ऊपर उसकी एक सीमा होती है और एक नियंत्रण होता है। तो कौन-कौन से नियंत्रण उसमें हैं जो उन्हें हम कहते हैं रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस यानी कि युक्त युक्त निर्बंधन। तो यहाँ पर जो है suspension and restriction of fundamental rights की हम यहाँ पे बात करेंगे कि जो मौलिक अधिकार है उनका निलंबन एवं निर्बंधन, ठीक है, रिस्ट्रिक्शंस एंड सस्पेंशन। तो कब उनको सस्पेंड करते हैं, कब निलंबित कर सकते हैं और कब उसको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, कब उनका निर्बंधन कर सकते हैं। तो इसकी अगर हम बात करें तो आ, सबसे पहले यहाँ पे आर्टिकल 19(1 जो हमें दिया गया है वो है right to freedom and expression, यानी हमारी जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यहाँ पे हमें दी गई है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है, और प्रेस की स्वतंत्रता भी है, है जो वो भी आर्टिकल 19 के अंतर्गत ही आती है, वो भी इसी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत आती है। तो इसको सीमित करने के लिए फिर आर्टिकल 19(1 के बाद जो है आर्टिकल 19 की जो उप शाखाएँ हैं उनमें 19(2 से लेकर के 19(6 तक जो है इसको सीमित करने का कार्य किया गया। आगे हम बात करते हैं आर्टिकल 33 अनुच्छेद 33। अनुच्छेद 33 जो है वो है fundamental right for defence, police, paramilitary, IB and raw. जो हमारे जो सैन्य बल होते हैं उनके लिए जो होता है, उनके लिए Fundamental Rights सीमित कर दिए जाते हैं, उनको पूरे फंडामेंटल राइट नहीं दिए जाते क्योंकि उन्हें एक ड्यूटी के अंदर रह करके कार्य करना होता है। जिनमें कौन-कौन से सर्विसेज आती हैं, एक तो डिफेंस की सर्विस आती है, दूसरा पुलिस की सर्विसेज आती हैं, तीसरा पैरामिलिट्री की सर्विस आती है, चौथा आईबी की सर्विस आती है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, और पांचवा रॉ। तो ये पांचों इसके अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा आर्टिकल 34 जो हमारा यहाँ पर है वो हमारा संबंधित है मार्शल लॉ से। तो मार्शल लॉ आप जानते हैं किसी किसी क्षेत्र में जब ऐसी स्थितियाँ होती है कि वहाँ पे स्थिति नियंत्रण से बाहर हो जाती है और सशस्त्र विद्रोह अगर होते हैं तो उस एरिया में कई बार मार्शल लॉ लग जाता है। तो मार्शल लॉ के अंतर्गत कुछ ही फंडामेंटल राइट नागरिकों के पास शेष रह जाते हैं और कुछ स्पेशल एक्ट वहाँ पे प्रभावी हो जाता है। अब देखिए इसके अलावा जब नेशनल इमरजेंसी लगती है, राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, तो उस समय भी जो नागरिकों के जो मौलिक अधिकार हैं, जो मूल अधिकार हैं, वो क्या हो जाते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं, उन्हें निलंबित कर दिया जाता है कुछ समय के लिए। और जो नेशनल इमरजेंसी होती है वो तीन तरीके की होती है। पहली होती है वॉर, यानी कि युद्ध की स्थिति। दूसरी होती है पॉसिबिलिटी ऑफ एक्सटर्नल अटैक, जब किसी बाह्य आक्रमण की क्या हो, संभावना हो। और तीसरा होता है इंटरनल रिबेलियन, यानी कि आंतरिक विद्रोह जिसे हम कहते हैं। तो तीन चीजें हैं, war, possibility of internal attack and internal rebellion. और ये इंटरनल रिबेलियन को बाद में परिवर्तित करके आर्म्ड रिबेलियन कर दिया गया था, ताकि कोई इस, कोई सरकार जो है वो इस नेशनल इमरजेंसी का दुरुपयोग न करे, क्योंकि एक बार नेशनल इमरजेंसी लगी थी इंदिरा गांधी जी के समय में, तो उन्होंने इंटरनल रेबेलियन के नाम पर इमरजेंसी लगा दी थी। अब तो इसलिए बाद में इसको परिवर्तित करके इसे आर्म्ड रेबेलियन कर दिया गया, यानी कि सशस्त्र विद्रोह अगर कोई करेगा तो तभी इमरजेंसी आप लगा सकते हैं देश के अंदर। तो ये सारे जो Fundamental Rights हैं उन्हें सस्पेंड किया जा सकता है केवल आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को छोड़ करके। इन दोनों को कभी भी सस्पेंड नहीं किया जा सकता, आर्टिकल 20 एंड आर्टिकल 21, ये दोनों को आ, कभी भी सस्पेंड नहीं किया जा सकता। और इंटरनल रेबेलियन की कंडीशन में क्या होता है, उन्नीस, बीस और 21 के अलावा बाकी सारे के सारे सस्पेंड हो जाते हैं। उसमें आर्टिकल 19 भी क्या रहता है, मौजूद रहता है, उसको भी आप सस्पेंड नहीं कर सकते हो इंटरनल रिबेलियन की कंडीशन में। अब जो बात आती है आ, किस तरीके से फंडामेंटल जो राइट्स हमारे हैं, क्या इनमें अमेंडमेंट हो सकता है, क्या इनमें परिवर्तन हो सकता है, बदलाव हो सकता है। तो अगर हम बदलाव की बात करते हैं, क्या इनमें चेंजेस हो सकते हैं, क्या इन्हें सरकार बदल सकती है, क्या संसद को इसको इनको परिवर्तित करने की शक्तियां हैं? तो जी हाँ, इससे पहले कई बार विभिन्न घटनाएं हुई हैं, उनके बारे में हम यहाँ पे वर्णन करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं लैंड रिफॉर्म्स की, भूमि सुधार, जो हमारे संविधान में पहला संशोधन किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन। और इस संविधान संशोधन में क्या हुआ था, जो आर्टिकल 31 था, 31 ए एंड 31 बी, इन्हें क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। हम जानते हैं जो संपत्ति का अधिकार था, क्योंकि डेवलपमेंट के वर्क्स के लिए गवर्नमेंट को ज़मीन चाहिए थी और उसे ज़मीन नहीं मिल रही थी, तो क्योंकि वो एक मौलिक अधिकार था और मौलिक अधिकार से तो आप वंचित कर नहीं सकते हैं किसी से। अगर आप ज़मीन लेते हैं तो वो कोर्ट जा सकता है। तो सड़कें बनानी थी, तमाम प्रकार की जो चीज़ें थी, तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि पहला संविधान संशोधन किया और इसे यहाँ से हटा करके, मौलिक अधिकार से हटा करके एक लीगल राइट में कन्वर्ट कर दिया, कानूनी अधिकार में परिवर्तित कर दिया। और जब इसे परिवर्तित किया गया तो उस कंडीशन में आ, जो ये आ, आर्टिकल 31 और ए और 31 बी को यहाँ से बदल गया और इसको निकाल करके इसको बदल दिया गया और इसको जो था नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया, नौवें शेड्यूल में डाल दिया गया, नौवीं अनुसूची बनाई गई संविधान की और उसमें डाल दिया गया। और आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 के आधार पर, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 के आधार पर जो है कोर्ट में इसको चुनौती नहीं दी जा सकती और इसलिए इसे नौवें शेड्यूल में डाल दिया गया। और नौवें शेड्यूल में डालने के कारण क्या हो गया, और एक जो प्रावधान है कि जो नौवां शेड्यूल होगा, जो नाइन्थ शेड्यूल होगा, उसको कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती। तो एक प्रावधान कर दिया गया नौवें शेड्यूल को बना करके कि जो नौवां शेड्यूल है इसमें जो भी विषय होंगे इनको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती और संपत्ति का जो अधिकार था उसको वहां से रद्द करके उसको डाल दिया गया अन, ये शेड्यूल नाइन नौवीं अनुसूची में। इसके बाद शुरू होती है न्यायालय की प्रक्रिया और अब जनता और सरकार के बीच में संघर्ष प्रारंभ होता है। सबसे पहला केस जाता है शंकरी प्रसाद वर्सेस भारत संघ सन उन्नीस सौ इक्यावन। जब सरकार ऐसा कार्य करती है तो शंकरी प्रसाद भारत संघ के खिलाफ कोर्ट जाते हैं और वहां पर वाद दर्ज करते हैं अपना। तो इससे पहले सबसे पहले यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को, संवैधानिक संवैधानिक संशोधन, क्योंकि संविधान में संशोधन किया गया था तो संविधान संशोधन को चुनौती दी गई। और आर्टिकल थर्टीन थ्री जो हमारा है, तेरहवां जो अनुच्छेद है उसकी जो तीसरी धारा है या तीसरा जो उसका भाग है थर्टीन थ्री के अंतर्गत कहा गया है कि जो विधि जो Fundamental Rights को सीमित करती है स्वयं समाप्त हो जाएगी। यानी कि आर्टिकल तेरह तीन के तहत कोई भी ऐसा कानून अगर सरकार बनाती है जो कि मौलिक अधिकारों का हनन करता है तो ऐसा कानून स्वतः समाप्त हो जाएगा। वो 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 कानून जो होगा एग्जिस्ट नहीं कर सकता, वो खुद ही समाप्त हो जाएगा, वो एप्लीकेबल नहीं होगा। तो इस थर्टीन थ्री को लेकर के जो पहला केस गया शंकरी प्रसाद का आ, कोर्ट में जाता है और वहां पे जो निर्णय निकल के आता है वो सरकार के पक्ष में आता है और कोर्ट कहता है कि जो संविधान संशोधन है ये एक कानून नहीं है, ये एक विधि नहीं है। और क्योंकि थर्टीन थ्री केवल उसको रद्द कर सकता है जो एक कानून हो, तो वो कहता है कि संविधान संशोधन अपने आप में एक कानून नहीं है, ये तो संविधान का संशोधन हो रहा है, ये कानून तो बन नहीं रहा है, तो ये तो संविधान संशोधन कानून के दायरे में नहीं आता है। तो ये पहला डिसीजन यहाँ पे आ गया और यहाँ पे सरकार के पक्ष में चीजें चली गई। और फिर सज्जन सिंह वर्सेस राजस्थान राज्य का केस आता है सन 1965 का। तो सन 1965 में सज्जन सिंह राजस्थान सरकार के खिलाफ कोर्ट जाते हैं ऐसे एक मामले में, और फिर से जो पुराना केस था उन्नीस सौ इक्यावन वाला, वही केस दोहराया जाता है और फिर से इस बार पाँच जजों की जो बेंच थी वो तीन दो से पिछले ही केस को फिर से दोहराती है और कहती है कि भाई संविधान संशोधन कानून नहीं है, इसलिए थर्टीन थ्री के तहत हम इसको सीमित नहीं कर सकते हैं। तो फिर ऐसी स्थिति आ गई। फिर एक और केस जाता है गोलोकनाथ वर्सेस पंजाब राज्य। तो गोलोकनाथ वर्सेस पंजाब राज्य का जो केस है 1967 उन्नीस सौ सड़सठ का केस है। और इस केस में क्या हुआ कि छह पाँच से जो है यहाँ पे फैसला पलट गया पहली बार और एक ऐतिहासिक फैसला आया और 11 जजों की जो बेंच थी उसने छह पाँच से यहाँ पे डिसीज़न दिया कि जो संविधान संशोधन है उसको विधि माना जाएगा, उसको भी एक विधि माना जाएगा, यानी कि उसको भी एक लॉ माना जाएगा, उसको भी एक कानून माना जाएगा कि संविधान संशोधन करना भी अपने आप में एक कानून बनाना है। और उन्नीस सौ सड़सठ के केस से ये डिसीज़न आता है कि संविधान संशोधन को भी विधि माना जाएगा, संविधान संशोधन को भी कानून माना जाएगा और जो कानून बनेंगे, कोई भी कानून जो है वो मौलिक अधिकारों का हनन नहीं कर सकता। तो अब संविधान संशोधन भी जो है वो किसके अंतर्गत आ गया? आर्टिकल 13 के अनुसार आ गया। तो अब आर्टिकल 13 के अनुसार, अनुच्छेद 13 के अनुसार, तेरह तीन के अनुसार जो Fundamental Right है उसमें बदलाव नहीं किया जा सकता है, चाहे आप संविधान संशोधन के द्वारा ही वो बदलाव क्यों ना करना चाहें, लेकिन वो मौलिक अधिकार में आप बदलाव नहीं कर सकते, जनता के अधिकारों को आप छीन नहीं सकते। और प्रोस्पेक्टिंग ओवरवेलमिंग यहाँ पे हो गई कि अब तक के जो भी केस थे वो हो गए, उनमें वो ये एप्लीकेबल नहीं होगा, लेकिन आगे से जो भी केस आगे भविष्य में आएँगे उनमें ये चीज़ लागू रहेगी कि जो संविधान संशोधन है वो कानून के दायरे में नहीं आता, वो अपने आप में जो संविधान संशोधन है वो भी अपने आप में कानून है। तो पिछला वाला जो डिसीज़न है वो कैंसिल नहीं होंगे, जो नौवीं अनुसूची बनी है वो बन गई, लेकिन अब, अब आगे से आगे से जो भी होगा, आ, कोई भी केस, कोई भी कानून जो संविधान संशोधन के द्वारा बनेगा वो भी कानून की श्रेणी में आएगा, वो भी थर्टीन थ्री के तहत आ, सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू होगा कि क्या ये मौलिक अधिकारों का हनन तो नहीं कर रहा है। अब इसके बाद आता है आपका चौबीसवां संविधान संशोधन 1971। जब इस तरीके का डिसीजन जब कोर्ट दे देता है तो फिर सरकार, फिर ये एक टकराव है न्यायपालिका और सरकार के बीच में, और सरकार फिर से एक डिसीजन देती है, सरकार कोशिश करती है कि फिर से हमारे हाथों में पावर रहे और हम कोई भी कानून बना दें, तो सरकार फिर से एक संविधान संशोधन करती है। और संविधान संशोधन क्या करती है 1971 में कि जो आर्टिकल 13 फोर एक बनाती है और आर्टिकल 13 की कोई भी बात आर्टिकल 368 पर लागू नहीं होगी। ये सरकार कहती है कि आर्टिकल 13 जो है अनुच्छेद 13 के तहत जो एक्ट है, तो कोर्ट, संसद क्या प्रयास करती है इस बार, सरकार क्या प्रयास करती है संसद के माध्यम से एक ऐसा कानून बनाने का प्रयास करती है, एक ऐसा नियम बनाने का प्रयास करती है कि जो आर्टिकल 13 है वो अब आर्टिकल 368 को रिव्यू नहीं करेगा, वो तीन, वो संविधान संशोधन के ऊपर क्या करेगा, हस्तक्षेप नहीं करेगा। और ये नहीं करने के लिए वो क्या करती है, एक, एक कानून पास कर देती है, संसद में एक संविधान में संशोधन कर देती है। और जब संविधान संशोधन करती है, और ये 1971 के अंदर जो होता है ये संविधान संशोधन हो जाता है कि आर्टिकल 368(3 के, के किसी भी मैटर पर जो है आर्टिकल 13 लागू नहीं होगा, अनुच्छेद 13 के तहत उस पर कार्रवाई नहीं होगी। अब ये भी फिर एक पेंच वाली बात आ गई कि जो पिछला उन्नीस सौ सड़सठ का डिसीजन है वो एक तरह से खत्म कर दिया है सरकार ने संवैधानिक संशोधन करके। फिर एक केस और आता है केशवानंद भारती वर्सेस केरल राज्य, बहुत फेमस केस था 1973 का। अभी कुछ दिनों पूर्व ही केशवानंद भारती जी का स्वर्गवास हुआ है। तो केशवानंद भारती जी का केस आता है 1973 का, और इस केस में ये बहुत ऐतिहासिक केस माना जाता है। और इसमें तेरह जजों की जो बेंच थी वो सात छः से क्या करती है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को खारिज कर देती है। और वो कहती है कि आ, ये डिसीजन यहाँ पे सुनाती है कि जो फंडामेंटल राइट हैं can be changed by constitutional amendment but basic structure of constitution can not be changed. तो यहाँ पे एक चीज 1973 के केस को वैलिड मानते हुए यहाँ पे उसको वैलिड मानती है और इनके संविधान संशोधन को सात छह से वैलिड मानती है, लेकिन यहाँ पे ये डिसीजन देती है कि जो Fundamental Rights हैं यानी कि जो मौलिक अधिकार हैं, मूल अधिकार हैं, वो क्या हो सकते हैं, चेंज तो हो सकते हैं, उनमें बदलाव सरकार कर सकती है संविधान संशोधन के द्वारा, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर होगा कॉन्स्टिट्यूशन का उसको आप चेंज नहीं कर सकते। संविधान का जो मूल स्वरूप है यानी कि संविधान की जो अवधारणा है उसके खिलाफ आप जाकर के कोई अधिकारों को जनता के छीन नहीं सकते। तो अब ये चीज यहाँ पे आती है और इस डिसीजन के बाद में एक बार फिर से संसद क्या करती है, एक बार फिर से सरकार जो है संसद के माध्यम से एक नया संविधान संशोधन करके फिर इस फैसले को पलटने की कोशिश करती है 1976 में, और ये आर्टिकल 368(4 को जोड़ती है, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ चार, और इसमें ये जो रखती है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इसको कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती। सरकार एक नया संविधान संशोधन कर देती है कि जो संवैधानिक संशोधन है आर्टिकल 368(4 के तहत एक नया कानून बना देती है संविधान संशोधन करके कि, कि आर्टिकल 368(4 के तहत कोई भी संविधान संशोधन है उसको कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो ये संविधान के द्वारा फिर संशोधन कर दिया जाता है संसद के द्वारा। और इसके अलावा आर्टिकल 368(5 अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ पाँच के तहत एक और शाखा उसमें जोड़ती है, तीन सौ अड़सठ चार के बाद तीन सौ अड़सठ पाँच, इन दोनों को जोड़ती है और तीन सौ अड़सठ पाँच में कहती है कि संविधान संशोधन की शक्ति जो है उसको सीमित नहीं किया जा सकता, यानी कि जो सर, जो संसद के पास जो शक्ति है संविधान में संशोधन करने की, इसको आप लिमिटेड नहीं कर सकते हो, इसको आप सीमित नहीं कर सकते हो। ये संसद क्या करती है, संविधान संशोधन करके नया कानून बना देती है। अब फिर से एक केस जाता है मिनर्वा मिल्स का। तो मिनर्वा मिल्स केस जो है 1980 जो जाता है फिर से कोर्ट के अंदर और उस को उस केस के अंतर्गत फिर से एक बार जो सुप्रीम कोर्ट है वो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ चार और तीन सौ अड़सठ पाँच जो अभी बनाए थे, जिनमें कहा था कि सुप्रीम कोर्ट में जो कोर्ट है उसमें संविधान संशोधन को चुनौती नहीं दी जा सकती और संविधान संशोधन की शक्ति को सीमित नहीं कर सकते। तो इन दोनों को फिर से कोर्ट क्या कर देता है, रिजेक्ट कर देता है और इनको कैंसिल कर देता है। और जुडिशियल रिव्यू को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन का जो है बेसिक स्ट्रक्चर घोषित करता है कि जुडिशियल रिव्यू जो अपने आप में है, जुडिशियल रिव्यू का मतलब है किसी भी कानून की संसद द्वारा बनाए गए कानून की जुडिशियल रिव्यू होगा, यानी कि जुडिशरी उसकी जांच करेगी कि कहीं ये मौलिक अधिकारों का हनन तो नहीं कर रहा है। ये कार्य करना अपने आप में संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है और बेसिक स्ट्रक्चर से आप छेड़खा छेड़खानी या छेड़छाड़ नहीं कर सकते, यानी कोर्ट के इस अधिकार को आप नहीं छीन सकते, क्योंकि कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट जो है जनता के अधिकारों का, मूल अधिकारों का, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है। और आपने जो भी संविधान संशोधन किया हुआ है उस संविधान संशोधन को लेकर के उस संविधान संशोधन को कोर्ट एक बार रिव्यू जरूर करेगा और कोर्ट से आपको आप इस चीज से रोक नहीं सकते, क्योंकि ये बेसिक स्ट्रक्चर हमारे संविधान का है कि जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए किसी भी कानून का, ताकि ये पता लग सके कि ये कानून न्याय संगत है या नहीं है। तो इस चीज को लेकर के यहाँ पे आखिरी में डिसीजन आता है और ये बेसिक स्ट्रक्चर की जो अवधारणा हमारे यहाँ पे होती है, ये बेसिक स्ट्रक्चर की अवधारणा यहाँ पे पूर्ण होती है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हालांकि थोड़ा लेंथी टॉपिक था, कहीं पे भी आपको डाउट है आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न पूछ सकते हैं। और ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अन्य मित्रों तक भी शेयर करें। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।